Hello friends, preparing together YouTube channel में आपका स्वागत है। जैसा कि हम important questions for IIT JAM 2022 के लिए एक video series कवर कर रहे थे, जिसमें कि मैं तीन पार्ट आपको ऑलरेडी करा चुका हूँ। सो आज इस video series का पार्ट फोर है, जिसमें कि हम कुछ और important questions for IIT JAM 2022 करेंगे। सो I hope आपको वीडियो पसंद आ रही होगी, हमारी video series आपको इफेक्टिव लग रही होगी। सो आज भी मैं कुछ आपको अच्छे क्वेश्चंस कराऊंगा अच्छे टॉपिक पे। जैसा कि मैंने आपको पार्ट थ्री पे Cauchy's second theorem of limit पे एक क्वेश्चन कराया था और कहा था कि इसके हम फर्दर क्वेश्चंस पार्ट फोर में कंटिन्यू करेंगे। सो पार्ट फोर में कुछ क्वेश्चंस हम उसके भी करेंगे, ठीक है, Cauchy's second theorem of limit, और कुछ नए क्वेश्चंस को भी हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे। तो चलिए फिर हम पहले क्वेश्चन को यहाँ पर शुरू करते हैं। सो जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, first question is from topology. Let us set A x belongs to R such that x square minus two x minus five is less than zero. तो हमको निकालना है infimum of A plus supremum of A. तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि इन्फीमम क्या होता है और सुप्रीमम क्या होता है, ठीक हो गया। तो देखिए, सो अगर आप मेरी वीडियोस को तीन या चार महीने बाद देख रहे हैं तो डेफिनेटली तब तक मैं अपने चैनल पे सुप्रीमम और इन्फीमम पे एक डिटेल्ड लेक्चर को अपलोड कर दूंगा, ठीक है। तो सो अगर आप मेरा वीडियो तीन चार महीने बाद देख रहे हैं तो एक बार मेरा वीडियो सेक्शन ज़रूर चेकआउट आप कर लीजिए। हो सकता है कि आपको वहाँ पर रियल एनालिसिस और टोपोलॉजी के हर एक लेक्चर वहाँ पर आपको अवेलेबल हो जाए। और जैसे ही अगर आप उसको लेक्चर से पढ़ लेते हैं तो फिर I hope इसको आप खुद से भी सॉल्व कर सकते हैं, फिर इतना ट्रिकी क्वेश्चन नहीं रहता है। बट हाँ, डेफिनेटली ये क्वेश्चन अच्छा है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। तो चलिए, बट अगर आपको नहीं आता है और आप इसको अभी वीडियोस को देख रहे हैं जब तक मैंने इन चीज़ों को अपलोड नहीं किया हुआ है, तो मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर हिंट दे देता हूँ। तो अगर आपने इस चीज़ को पढ़ा है तो थोड़ा सा रिवाइज हो जाएगा, और नहीं पढ़ा है तो आपको थोड़ा सा ये समझ में आ जाएगा। सो जितना मैं यहाँ पर बताऊँगा उतना ही क्वेश्चन करने के लिए मोर देन सफिशिएंट होगा। सो इस क्वेश्चन को करने से पहले हमें दो कॉन्सेप्ट पता होने चाहिए। First one is bounded above and second one is bounded below. अगर हमको ये दो चीज़ें पता हैं तो इसके बाद हम इन्फीमम एंड सुप्रीमम इजीली निकाल सकते हैं, ठीक हो गया। अब देखिए, बाउंडेड अबव क्या होता है। Bounded above, if there exist a real number m such that every term of sequence is less than that term, ठीक है। अगर आपको एक ऐसा रियल नंबर मिल रहा है कि सीक्वेंस के सभी टर्म उस टर्म से छोटे हैं, तो इसका मतलब वो जो सीक्वेंस होगी वो कैसी होगी, बाउंडेड अबव होगी, ठीक हो गया। Similarly, if there exist a real number small m such that a n is greater than small m, कहने का मतलब कि जो सीक्वेंस ए एन के सारे टर्म हैं वो एम से क्या होंगे, बड़े होंगे। तो उस केस में जो स्मॉल एम होगा या ये क्या कहा जाएगा, बाउंडेड बिलो। कहने का मतलब जो सीक्वेंस ए एन होगा वो कहा जाएगा आपका बाउंडेड बिलो। अब ध्यान से देखिए, दो केस आए, एक बार ए एन आपका एम से छोटा था, एक बार ए एन आपका स्मॉल एम से बड़ा था। तो आप इसको ऐसा लिख सकते हैं कि जो ए एन होगा वो कैपिटल एम से छोटा होगा और स्मॉल एम से बड़ा होगा। तो उस केस में जो आपका सीक्वेंस ए एन होगा वो बाउंडेड अबव भी होगा एंड बाउंडेड बिलो भी होगा। अगर सिर्फ इतना हुआ, ठीक है, तो ये क्या होगा, बाउंडेड अबव, और अगर सिर्फ इतना हुआ तो ये क्या होगा, बाउंडेड बिलो। बट अगर ये पूरा हो गया कि A N belongs to minus M से लेके एम तक, सॉरी स्मॉल एम से लेके एम तक, तो उस केस में this sequence is bounded below as well as bounded above. अब देखिए, अब इस एम को और इस कैपिटल एम को बोलते क्या है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जो स्मॉल एम होता है इसका नाम होता है लोअर बाउंड। आया, ऐसा एम जिस पे जो सीक्वेंस है वो बाउंडेड बिलो हो जाती है तो उस रियल नंबर को बोलते हैं उसका लोअर बाउंड। सिमिलरली ऐसा रियल नंबर जिस पे कि सीक्वेंस बाउंडेड अबव हो जा रही है उसको बोलते हैं उसका अपर बाउंड। सो एक बार आपको लोअर बाउंड और अपर बाउंड कंफर्म हो जाता है तो उसके बाद आप कुछ भी सॉल्व कर सकते हैं, इसको इजीली फाउंड आउट कर सकते हैं। अब देखिए कुछ एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। ये देखिए एग्जाम्पल क्या है कि ए बराबर हमको एक सीक्वेंस दी हुई है, ठीक है। मान लीजिए कि हमको ए एन एक सीक्वेंस दी हुई है, ठीक है, कुछ भी हो सकता है एक्स वाई जेड, और जैसे ही मैंने उस पर उसके नंबर रखने शुरू किए, मान लीजिए कि ये उसका रेंज सेट मिला, ठीक है। तो जो चीज़ हम सीक्वेंस के साथ करना चाह रहे हैं, अगर वही चीज़ हम उसके रेंज सेट के साथ करें तो बात तो एक ही पड़ती है, ठीक है, चाहे सीक्वेंस में वो फॉर्मूला लगाए चाहे वो उसके रेंज सेट में लगाए। Since A is the range set of sequence A N, तो अगर हम इसको बाउंडेड अबव या बाउंडेड बिलो शो कर दें तो इसका मतलब ए एन भी आपका बाउंडेड अबव या बाउंडेड बिलो होगा, ठीक हो गया। अब ध्यान से देखिए, इसमें सबसे छोटा टर्म कौन सा है, वन, और सबसे बड़ा टर्म कौन सा है, फिफ्टीन। ध्यान से देखिए, यहाँ पर इस सीक्वेंस के सभी टर्म वन से बड़े हैं, ठीक है, और सभी टर्म्स फिफ्टीन से छोटे हैं। आया समझ में? तो ध्यान से देखिए, तो ये जो सीक्वेंस होगी, पहली बात वन से लेके फिफ्टीन के बीच में है और दोनों फाइनाइट है, तो इसका मतलब ये बाउंडेड सीक्वेंस है, ये बाउंडेड अबव भी है और बाउंडेड बिलो भी है। तो जो sequence bounded above plus bounded below दोनों हो जाती है तो उसको बोलते हैं हम बाउंडेड सीक्वेंस। आई बात समझ में? इसका मतलब ये सीक्वेंस या ये सेट हमारा क्या है, बाउंडेड है। अगर मैं सीक्वेंस कहूँ तो सेट भी समझ जाइए, सेट कहूँ तो सीक्वेंस समझ जाइए, क्योंकि जो ये सेट है ये किसी सीक्वेंस का रेंज सेट होगा, ठीक है। और अगर मैं सीक्वेंस कहूँ तो ये सीक्वेंस हमेशा कोई ना कोई रेंज सेट बनाएगा, तो इसमें ज़्यादा अंतर नहीं है, ठीक हो गया। अब ध्यान से देखिए, ये बाउंडेड अबव भी है, बाउंडेड बिलो भी है, कौन, हमारा ये सीक्वेंस। अब हमें निकालना है इसका अपर बाउंड और लोअर बाउंड। तो देखिए लोअर बाउंड क्या होता है कि उसके सीक्वेंस के सभी टर्म्स उस टर्म से बड़े होने चाहिए, ठीक है। यहाँ ऐसा कौन सा टर्म है, वन है। देखिए सीक्वेंस के सभी टर्म्स वन से बड़े हैं, तो one is your lower bound. Similarly यहाँ पर जो सीक्वेंस के सभी टर्म हैं वो फिफ्टीन से छोटे हैं, इसका मतलब fifteen is your upper bound. Simple सी बात, खत्म कहानी, ठीक हो गया। ऐसा टर्म जिससे सीक्वेंस के सारे टर्म्स छोटे हैं तो उसको बोलते हैं आपका अपर बाउंड, और ऐसा टर्म जिससे सीक्वेंस के सारे टर्म बड़े हैं या सेट के सारे टर्म बड़े हैं वो हो गया आपका लोअर बाउंड। तो यहाँ पर मैंने ट्रिक लिखा रखी है कि लोअर बाउंड कहने का मतलब सबसे छोटा सेट में और अपर बाउंड कहने का मतलब सबसे बड़ा कह सकते हैं, ठीक है। ऐसे यहाँ पर देखिए इस सीक्वेंस में जो सारे टर्म्स हैं वो माइनस फोर से बड़े हैं, कहने का मतलब माइनस फोर सबसे छोटा है। इसका मतलब जो आपका माइनस फोर होगा क्या होगा, माइनस फोर सबसे छोटा है तो minus four is lower bound. Similarly minus one सबसे बड़ा है तो minus one is upper bound. Simple सी बात है, ठीक हो गया। अब इस सीक्वेंस की बात करें, देखिए टू की पावर एन, तो अगर एन की वैल्यू रखें इधर पे नेचुरल नंबर, तो टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, सो ऑन टू की पावर इन्फिनिटी तक जाएगा। देखिए इसका अपर बाउंड एग्जिस्ट नहीं करता है क्योंकि टू की पावर इन्फिनिटी का क्या हो जाएगा आपका इन्फिनिटी हो जाएगा, बट इसका लोअर बाउंड कितना है, टू है। आया, कहने का मतलब सबसे छोटा। सो इसका लोअर बाउंड जो होगा वो होगा टू और अपर बाउंड जो होगा वो होगा इन्फिनिटी। सो ये जो सीक्वेंस होगी ये ऊपर से बाउंडेड नहीं है, ठीक है, ये ऐसा जा रहा है। देखिए टू की पावर वन, टू की पावर टू, अप टू इन्फिनिटी। देखिए यहाँ पर ये बाउंडेड नहीं है, ये आगे कितना भी हो सकता है, बट इधर से बाउंडेड है, टू की पावर वन से छोटा नहीं हो सकता है। आया समझ में? तो मैंने एक हल्का सा कॉन्सेप्ट दिया, ठीक है, ताकि हम क्वेश्चन को फर्दर ले जा पाएँ। अगर आपने बिल्कुल भी नहीं पढ़ा हुआ है तो आपके लिए बहुत दिक्कत हो जाएगा ये क्वेश्चन। तो यहाँ पर मैंने कुछ आपको टॉपिक बताया, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, यहाँ आया सुप्रीमम और इन्फ्रीमम की बात। तो इसमें क्या इंपॉर्टेंट है देखिए, अब सेट में इतना इजी नहीं हो, नहीं होता है कि आप क्या बोलते हैं लोअर बाउंड निकाल ले अपर बाउंड निकाले, ठीक है। तो उसमें थोड़ा सा दिमाग लगता है, या कभी-कभी सेट या सीक्वेंस हमको दिखाई नहीं देते, इमेजिन नहीं हो पाते हैं, या हमको लगता है कि इसमें दो या तीन लोअर बाउंड है, दो या तीन अपर बाउंड है, हम कंफर्म नहीं कर पाते, ठीक है। तो जो इन्फ्रीमम होता है, इन्फ्रीमम को दूसरे शब्दों में हम बोलते हैं greatest upper bound. Greatest upper bound जो इन्फ्रीमम होता है वो आपका एक अपर बाउंड ही होता है, जो कि होगा ग्रेटेस्ट, कहने का मतलब सबसे बड़ा अपर बाउंड। आया समझ में? और जो सुप्रीमम होता है वो होता है आपका सॉरी यहाँ पर मैंने एक गलती कर दी, ये लोअर बाउंड होता है, सॉरी क्या बोल दिया मैं यहाँ पर, ठीक है। जो इन्फीमम ऑफ ए होता है वो होता है ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड, और जो सुप्रीमम ऑफ ए होता है वो होता है आपका लीस्ट अपर बाउंड। आया? कहने का मतलब मान लीजिए कि आपके पास बहुत सारे लोअर बाउंड्स हैं, तो उनमें से जो सबसे बड़ा होगा वो होगा आपका इन्फीमम, और आपके पास अगर बहुत सारे अपर बाउंड्स हैं तो उनमें से जो सबसे छोटा अपर बाउंड होगा वो होगा आपका सुप्रीमम। ठीक है, तो इस चीज़ को आप नोट कर सकते हैं कि जो इन्फीमम होता है वो होता है आपका ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड, और जो सुप्रीमम होता है वो होता है आपका लीस्ट अपर बाउंड। आया? तो ये जब मैं आपको लेक्चर पढ़ाऊंगा तो इसमें बहुत सारे क्वेश्चन कराऊंगा, अदरवाइज ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। ठीक है, तो चलिए आप सीधा हम क्वेश्चन की ओर आते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में इतना तो हमको दिमाग नहीं लगाना है कि कौन सा lower bound greatest lower bound होगा, कौन सा लीस्ट अपर बाउंड होगा, तो इसको पढ़ा के अब अभी कोई उतना फ़ायदा नहीं है। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि हमको एक सेट दिया हुआ है। देखिए सिंस हमको इस सेट में कंडीशन दे रखा है कि x square minus two x minus five is less than zero, तो हमको जैसा कि कंडीशन दिया हुआ है मैंने उसको लिखा। देखिए इसको मैं परफेक्ट स्क्वायर बनाने की कोशिश किया। देखिए x square minus two x plus one का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, ऐड भी कर दिया सब्सट्रैक्ट भी कर दिया, माइनस फाइव को एज it is लिखा is less than zero. तो ये देखिए इतने को मैं लिख सकता हूँ एक्स माइनस वन का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, ठीक है, ये बचा हुआ, ठीक है, माइनस फाइव, तो ये हो जाएगा माइनस सिक्स, और ये उधर जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस सिक्स, ठीक है, और जैसे ये स्क्वायर यहाँ से इधर जाएगा तो ये रूट में चेंज हो जाएगा, ठीक है, और जब स्क्वायर हटता है इनइक्वलिटी में तो यहाँ पर मॉड आता है, आप जानते हैं, ठीक हो गया। अब ध्यान से देखिए तो हमारा आया mod x minus one is less than root six, ठीक हो गया। अब आप जानते हैं अगर root x is less than a है तो दूसरी भाषा में हम इसको लिख सकते हैं कि जो x होगा वो माइनस ए से लेके ए के बीच में लाई करेगा। जानते हैं आप इस बात को, सिंपल सा है, ठीक है। तो ऐसे ही अगर x minus one is less than root six है तो इसका मतलब x minus one जो है तो माइनस रूट सिक्स से प्लस रूट सिक्स के बीच में लाई करेगा, वही बात है नॉर्मल। तो मैंने दोनों तीनों साइड प्लस वन जोड़ दिया। देखिए इधर भी प्लस वन कर लेता हूँ, इधर भी प्लस वन, इधर भी प्लस वन, तो minus one plus one cancel हो जाएगा। तो x कहाँ से कहाँ बिलोंग करेगा, माइनस सिक्स प्लस वन से सिक्स प्लस वन, ठीक हो गया, sorry minus of root six plus one से रूट सिक्स प्लस वन। तो इसका मतलब x की सबसे कम वैल्यू ये है, x की सबसे ज़्यादा वैल्यू ये है, ठीक हो गया। तो मैंने आपको क्या बताया था, जो सबसे छोटा होता है उसको बोलते हैं लोअर बाउंड, और लोअर बाउंड ही हमारा क्या होता है, इन्फ्रीमम होता है नॉर्मली। ठीक हो गया। और जो हमारा अपर बाउंड होता है, ठीक है, जो हमारा सबसे बड़ा होता है उसको बोलते हैं हम अपर बाउंड, और अपर बाउंड ही हमारा क्या होता है, सुप्रीमम। ठीक है, इन केस हमको बहुत सारे अपर बाउंड मिलते हैं तो लीस्ट अपर बाउंड ही हमारा क्या होता है उस केस में, सुप्रीमम। देखिए यहाँ पर एक चीज़ सोचने वाली है, मान लीजिए कि अगर आपको मैं लीस्ट वाला एक बार कंफर्म करा दूं, क्योंकि मान नहीं रहा हूँ कि आपको हल्का सा थोड़ा पढ़ाया जाए, थोड़ा सा इसमें और ध्यान दीजिएगा। देखिए हमारा क्या आया यहाँ पर, six is less than root six plus one, sorry x. देखिए मैं सिर्फ इतने पार्ट को यहाँ पर समझा रहा हूँ, ध्यान से देखिए। ऐसा आया, क्या मैं इसको ये भी लिख सकता हूँ कि x is less than ten? ठीक है, क्योंकि जो टेन है अगर इससे लेस है रूट सिक्स प्लस वन से, तो टेन से तो लेस होगा ही। तो मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ कि x is less than hundred, ठीक है, is less than ten, is less than hundred, is less than thousand, ऐसे हम कई आगे तक बढ़ सकते हैं। तो टेन भी इसका ग्रेटर, कहने का मतलब अपर बाउंड हुआ, हंड्रेड भी अपर बाउंड हुआ, थाउजेंड भी अपर बाउंड हुआ होने को, ठीक है, एक नॉर्मल लॉजिक में देखा जाए तो। बट हम लेंगे किसको, जो हमारा लीस्ट अपर बाउंड है, सबसे छोटा अपर बाउंड जो है, जो कि क्या है, रूट सिक्स प्लस वन है। आई बात समझ में? तो सुप्रीमम ऑफ ए क्या हो जाएगा आपका, रूट सिक्स प्लस वन। हमारा जो इन्फ्रीमम होगा, ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड, वो आ गया ये। अब हमको क्या करना है, सुप्रीमम और इन्फ्रीमम को जोड़ देना है, तो root six plus one minus root six plus one, इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, टू आंसर। सो जो हमारा सेकंड क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन भी सेम कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है। आप चाहें तो इसको एक बार खुद से ट्राई कर सकते हैं। इसमें कि हमको एक सेट एस दिया हुआ है, वन माइनस माइनस वन की power n upon n such that n belongs to natural number. तो हमको निकालना है, देखिए, supremum of S plus infimum of S upon supremum of S minus infimum of S. ठीक है, तो दिखने में तो काफ़ी टफ दिख रहा है इस टाइप के क्वेश्चन, बट होते नहीं है, काफ़ी ईजी होते हैं। समटाइम्स ध्यान देखिए, जैसा कि मैंने आपको कहा कि इन्फ्रीमम ऑफ सुप्रीमम निकालने के लिए हमको सेट पता होना चाहिए। ठीक है, जैसा कि हमको यहाँ सेट के लिए एक कंडीशन दी हुई थी, ऐसे ही हमको यहाँ भी सेट के लिए क्राइटेरिया दी हुई है। तो जैसे ही हम एक बार सेट निकाल लें तो उसके बाद हमारे लिए बहुत ईजी हो जाता है। तो सेट निकालने के लिए क्या करना पड़ता है कि कई बार तो सेट के लिए हमको क्राइटेरिया लगानी होती है, बट अगर हमको समझ में ना आए या इजीली एक ट्रिक मान लीजिए, अगर आपको माइनस वन की पावर एन टाइप का कोई क्वेश्चन है तो सिंपली आप उसमें एक बार एन इक्वल टू वन रखिए, एन इक्वल टू टू रखिए। ठीक है, तो कहने का मतलब अगर आपको कोई मेथड समझ में नहीं आ रही हो या कोई सिंप्लीफाई करने का कोई तरीका आपके दिमाग में ना आ रहा हो, तो उस केस में आप जस्ट एन की वैल्यू पुट करते जाइए। ठीक है, देखिए कैसे, अगर इस सेट एस में मैं n बराबर वन, क्योंकि n belongs to natural number, इसका मतलब n बराबर जब वन होगा तो वन माइनस माइनस वन की पावर वन अपॉन वन, ठीक है, तो वन माइनस माइनस वन की पावर वन माइनस वन, ठीक हो गया, तो ये बन जाएगा आपका टू। ऐसे n बराबर टू करता हूँ तो ये हो जाएगा वन माइनस माइनस वन की का स्क्वायर अपॉन टू, तो देखिए माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा, तो वन ये वाला माइनस फिर वन अपॉन टू, ठीक हो गया, तो ये आ गया वन अपॉन टू। सिमिलरली जैसे आप n इक्वल टू थ्री रखेंगे तो क्या होगा, देखिए वन माइनस माइनस वन की पावर थ्री अपॉन थ्री, ठीक हो गया, तो ये हो जाएगा one plus one by three, ये हो जाएगा फाइव अपॉन थ्री। जैसे ही आप similarly n equal to four रखेंगे तो ये आपका आ जाएगा थ्री अपॉन फोर। देखिए तो हमारा जो सेट बना, सेट किस टाइप का बना देखिए, तो जो एस बना टू, फिर एन बराबर जब वन रख रहा हूँ, एन बराबर टू रख रहा हूँ तो वन बाई टू, थ्री रख रहा हूँ तो फाइव अपॉन थ्री, फोर रख रहा हूँ तो थ्री अपॉन फोर, ठीक हो गया। ऐसे ही फाइव रखूँगा तो आगे को सो ऑन जाएगा, ठीक हो गया। अब ध्यान से देखिए, हमें निकालना है सुप्रीमम एंड इन्फ्रीमम। मैं आपको बता चुका हूँ जो आपका सुप्रीमम होता है वो होता है आपका क्या, लीस्ट अपर बाउंड, या सिंपली बोलो तो अपर बाउंड, ठीक हो गया। और जो इन्फ्रीमम होता है, ठीक हो गया, वो होता है आपका ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड। कहने का मतलब सबसे छोटा, ठीक है, और एक सबसे बड़ा हमको निकालना है, ठीक है। इसमें देखिए सबसे छोटी क्वांटिटी कौन सी हो सकती है। अब इसके लिए थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। देखिए इसको आप दो पार्ट्स में ब्रेक कर लीजिए, एक बार जब n इक्वल टू आप ऑड नंबर रख रहे हैं, एक बार n इक्वल टू जब आप इवन नंबर रख रहे हैं। ऑड नंबर रखने में क्या हो रहा है, पहले टू आ रहा है, देन फाइव अपॉन थ्री आ रहा है, उसके बाद कुछ और आएगा, ठीक है, ऐसे करके चलता रहेगा। बट जब आप इवन रख रहे हैं तो आपका पहले वन बाई टू आ रहा है, ठीक हो गया, फिर थ्री बाई फोर आ रहा है, फिर ऐसी सो ऑन आपका चलते रहेगा। ध्यान से देखिए, दो केस में हमने रखा, इनमें से सबसे बड़ी क्वांटिटी कौन सी है, ध्यान से देखिए, सबसे बड़ी क्वांटिटी इनमें दिख रही है मुझे टू, क्योंकि देखिए हर कोई वैल्यू टू से छोटी होगी। आगे को जैसे आप जाएंगे, मान लीजिए आप एन बराबर हंड्रेड रख लेता हूँ एक, ठीक है, तो क्या हो जाएगा वन माइनस वन की पावर हंड्रेड तो plus one, one upon hundred, तो ये हो जाएगा आपका नाइन्टी नाइन अपॉन हंड्रेड, जो कि टू से क्या होगा, छोटा होगा। ऐसे ही आप रख लीजिए वन थाउजेंड रख लीजिए, तो वन माइनस, ठीक है, वन थाउजेंड रखता हूँ तो माइनस वन की पावर वन थाउजेंड कितना हो जाएगा, वन अपॉन वन थाउजेंड, तो ये क्या हो जाएगा nine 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 upon one thousand. तो कहने का मतलब ये भी क्या है, दो से छोटा ही है। कहने का मतलब जब मैं n equal to even number रख रहा हूँ, जब मैंने हंड्रेड रखा, थाउजेंड रखा, तो हमेशा क्या आएगा, टू से छोटा आएगा। एक बार और रख लेता हूँ, चलिए, ठीक है, मैं रख लेता हूँ नाइन नाइन नाइन, तो क्या हो जाएगा बताइए, वन माइनस माइनस वन की पावर नाइन नाइन नाइन, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस वन, तो माइनस और ये माइनस ही हो जाएगा प्लस, ठीक है, one upon nine nine nine.
तो ये कितना हो जाएगा, one thousand upon nine nine nine, और ये भी क्या होता है, टू से छोटा ही होता है। तो चाहे आप कुछ भी वैल्यू रख लीजिए, ये आपको दिमाग लगाना पड़ेगा उस टाइम पे, जो भी वैल्यू रख लीजिए हमेशा क्या आएगी, टू से छोटी आएगी, ठीक है। और जैसा कि मैंने आपको यहाँ पर थोड़ी देर पहले बताया कि कहाँ पर बताया था मैंने, एक पेज में आपको बताया था, दो मिनट रुकिए, दिस देखिए मैंने आपको यहाँ पर बताया था if there exist a real number such that every terms of sequence, ठीक है, ये हमको एक सीक्वेंस भी बोल सकते हैं आप इसको, इसके टर्म्स ये हैं, ठीक है, every term of sequence is less than this number, ठीक है। तो इस नंबर को उस केस में क्या बोला जाता है, उसका अपर बाउंड, और अपर बाउंड को ही हम क्या बोलते हैं, सुप्रीमम बोलते हैं, सिंपल सी बात है। तो देखिए, तो जो सारे टर्म है वो क्या है, टू से क्या है, छोटे हैं। अब देखिए अगर ये सारे टर्म्स टू से छोटे हैं तो इसका मतलब सारे टर्म्स थ्री से भी छोटे होंगे, क्योंकि टू थ्री से छोटा है। इसका मतलब सारे टर्म्स फाइव से भी छोटे होंगे, टेन से भी छोटे होंगे। तो कहने का मतलब इसका जस्ट लीस्ट अपर बाउंड कौन सा है, कहने का मतलब जस्ट अपर बाउंड, ठीक है, सबसे छोटा अपर बाउंड वो कितना है, टू ही है। आया समझ में? तो जो सुप्रीमम होगा वो आपका होगा टू। तो ये लीस्ट और ग्रेटेस्ट हम बार बार अगर यूज़ ना भी करें तो चलेगा, ठीक है। तो क्वेश्चन जिस हिसाब से दिए होते हैं हमको साफ पता लग जाता है कि सिर्फ एक यही अपर बाउंड है। अगर हम कंफ्यूज हो रहे हैं कि दो या तीन अपर बाउंड हमको साफ साफ दिखाई दे रहे हैं, उस केस में हम लीस्ट या ग्रेटेस्ट पर की बात करेंगे। तो जैसा मैं बोल रहा हूँ ना कि एक चीज़ ये भी सोचने की बात है, मैंने बोला कि जिसकी टू है, अगर ये सारे टर्म्स टू से छोटे हैं तो थ्री से भी छोटे होंगे, बट यहाँ पर तो थ्री इस सेट में बिलोंग ही नहीं करता, ठीक है। मैं एक आपको जर्नल बात कर रहा हूँ, अगर आप इसको ध्यान से सोचेंगे फिर आपको लगेगा कि कहीं ये गलत तो नहीं पढ़ा रहा है करके। ऐसी मैंने यहाँ भी बोला देखिए कि जो रूट सिक्स प्लस वन है वो टेन से छोटा होगा, वो हंड्रेड से भी छोटा होगा, बट ये टेन और हंड्रेड तो इस सेट में लाई करते ही नहीं है, क्योंकि टेन और हंड्रेड जैसी आप रखेंगे तो ये इनइक्वलिटी फेल हो जाएगी। बट मैंने एक जर्नल बात की यहाँ पर, ठीक हो गया, ताकि अगर हमको कई सारे अपर बाउंड दिख रहे हैं तो हम उसका लीस्ट अपर बाउंड पहचान पाएँ, एक तरीका मैंने आपको बताया, ठीक हो गया। बट ऐसा कई सारे क्वेश्चन में नहीं होता है, हाँ एक से दो परसेंट क्वेश्चन होंगे जिसमें आपका ऐसा यूज हो सकता है, बट बाकी क्वेश्चंस में आपको साफ पता लग जाता है। आया समझ में? तो देखिए जो हमारा अपर बाउंड हुआ वो कितना हुआ, टू, कहने का मतलब सभी टर्म्स टू से क्या है, छोटे हैं। अब हमको निकालना है लोअर बाउंड, कहने का मतलब सबसे छोटी वैल्यू जिससे कि सारे टर्म्स बड़े हों, कौन सा हो सकता है बताइए। देखिए ये वन बाई टू है, ठीक है, जैसे ही आप ऑड नंबर रख रहे हैं, ठीक है, आप कोई भी ऑड नंबर रखिए, let us take, आप कोई भी ऑड नंबर रखिए, इसमें मैं रख लेता हूँ नाइन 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 नाइन, ये रख लेता हूँ मान लीजिए, तो क्या हो जाएगा देखिए वन माइनस माइनस वन की power nine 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 nine, ठीक है, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, तो कितना हो जाएगा, ऑड नंबर है तो माइनस पावर ही रहेगी, ठीक है, और ये माइनस और ये माइनस हो जाएगा आपका प्लस, ठीक है। तो चाहे आप अगर ऐसा देखिए वन माइनस माइनस वन की पावर ऑड लिख लेता हूँ मैं, कोई भी ऑड अपॉन ऑड, ठीक हो गया। अब ध्यान से देखिए, नेचुरल नंबर है, नेगेटिव संख्या तो आ ही नहीं सकती है, इसका मतलब यहाँ पॉजिटिव ही ऑड होगा, कहने का मतलब पॉजिटिव ऑड नंबर, ठीक है, क्योंकि नेचुरल नंबर में नेगेटिव नंबर नहीं आते हैं। देखिए तो अगर माइनस वन की पावर ऑड है तो क्या हो जाएगा, one minus minus one upon odd, simple सी बात, ठीक है, क्योंकि माइनस वन की पावर ऑड क्या होता है, माइनस वन, और माइनस और माइनस हर केस में क्या हो जाएगा, प्लस, तो one plus one upon odd. इसका मतलब ये जो वैल्यू होगी ये हमेशा वन बाई टू से तो बड़ी ही होगी, सिंपल सी बात है, कुछ भी वैल्यू आप रख लीजिए, ठीक है। देखिए जैसे आपने ऑड रखा, देखिए फाइव अपॉन थ्री, ठीक है, फाइव अपॉन थ्री कहने का मतलब देखिए जैसे आप नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे भी रख लीजिए तो कितना हो जाएगा, वन अपॉन नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, तो ये कितना हो जाएगा, दस हज़ार अपॉन नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, तो ये वन बाई टू से तो बड़ा ही है, ये तो एक से भी बड़ा है। कहने का मतलब जब आप ऑड वैल्यू रख रहे हैं तो हमेशा वैल्यू जो ग्रेटर देन वन आ रही है, अगर ग्रेटर देन वन आ रही है तो वन बाई टू से तो बड़ी होगी होगी। देखिए यहाँ पर लीस्ट अपर बाउंड वाला केस लग गया, यहाँ पर दो चीज़ें आ रही है। देखिए अगर आप कोई भी ऑड टर्म इधर पे रखते हैं इस फंक्शन में, ठीक है, तो जो आपकी वैल्यू होगी ऑलवेज क्या आएगी, ग्रेटर देन वन आएगी। आया समझ में? और जब आप इवन नंबर रखते हैं, मान लीजिए कि कोई भी एक इवन नंबर रख लीजिए, ठीक है, इवन नंबर रखने पे क्या होगा, देखिए इवन नंबर मान लीजिए मैं टू रखूँगा, टू रखूँगा तो वन बाई टू आएगा, ठीक है, फोर रखूँगा तो कितना आया मेरा, थ्री बाई फोर आया, जो कि वन बाई टू से छोटा होता है। एक बार मैं रख लेता हूँ हंड्रेड रख लेता हूँ, मान लो हंड्रेड रखूँगा तो क्या हो जाएगा, वन माइनस माइनस वन की पावर हंड्रेड तो प्लस वन हो जाएगा अपॉन हंड्रेड, तो दिस कितना हो जाएगा नाइन्टी नाइन अपॉन हंड्रेड। तो उस केस में जब हम इवन रखेंगे तो जो सारी वैल्यू होंगी वन बाई टू से हमेशा क्या होंगी, बड़ी होंगी। देखिए कैसे, ध्यान से देखिए, ये नाइन्टी नाइन अपॉन हंड्रेड है ना, तो ninety nine upon hundred is greater than क्या होता है, वन बाई टू होता है। खुद ही लॉजिक लगा के देख लीजिए, डिवाइड कर लीजिए। सो ये हो गया आपका जीरो पॉइंट नाइन नाइन, ठीक है। जैसे आप नाइन्टी नाइन अपॉन हंड्रेड करेंगे तो आ जाएगा जीरो पॉइंट नाइन नाइन, जो कि one upon two zero point five से तो बड़ा ही होता है, ठीक है। तो चाहे आप कुछ भी वैल्यू रखें, जब आप ऑड नंबर रख रहे हैं तो आपकी जो वैल्यू हो रही है ग्रेटर देन वन हो रही है, ठीक है। ऑड के केस में जो आपका वन है वो क्या है, लोअर बाउंड। जब आप इवन रख रहे हैं तो उस केस में क्या है आपका, वन बाई टू है आपका लोअर बाउंड। तो हमने बोला ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड, ठीक है, सबसे छोटा लोअर बाउंड जो कि आपका वन बाई टू। आई बात समझ में? तो वन बाई टू सबसे छोटा अपर लोअर बाउंड, तो उसी को बोलते हैं ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड, और ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड को ही क्या बोलते हैं, इन्फ्रीमम बोलते हैं।
ठीक हो गया। तो देखिए, तो इस केस में देखिए सुप्रीमम क्या हो गया आपका टू, क्योंकि सारी जो वैल्यू है वो टू से छोटी है, बट वहीं सारी जो वैल्यू है वो क्या है, टू से बड़ी है। आफ्टर ऑल जो आपका ये वन आया, वन भी क्या है, वन बाई टू से क्या है, बड़ा है। तो आपका जो अपर बाउंड होगा वो हो गया आपका टू और लोअर बाउंड हो गया आपका वन बाई टू। वैसे लोअर बाउंड हमारे दो आ रहे थे, एक वन बाई टू आ रहा था और एक वन, बट हमको निकालना है ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड। ग्रेटेस्ट मतलब लोअर बाउंड में भी सबसे छोटा, तो जो कि हो जाएगा ये वन बाई टू। आई बात समझ में? तो जो सुप्रीमम ऑफ एस हो जाएगा वो आपका टू और इन्फिमम ऑफ एस हो जाएगा आपका वन बाई टू। तो इसके बाद वैल्यू रख लीजिए two plus one by two upon two minus one by two, solve करके फाइव अपॉन थ्री आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। बस यहाँ पर लॉजिक ये लगाना था कि जब आपने बहुत सारे पॉइंट यहाँ पर निकाल लिए थे उसके बाद हमको, हम यहाँ पर तीन या चार वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है, बट आगे की अगर वैल्यू रखनी है तो सीधा बड़ी वैल्यू रखिएगा, ठीक है। अगर आप हज़ार रखेंगे, दस हज़ार रखेंगे तो थोड़ा सा फाइंड आउट करने में ईजी होगा आपको। आया समझ में? और यहाँ पर इसी क्वेश्चन में हमने एक केस भी देख लिया कि कब ग्रेटेस्ट निकालते, ग्रेटेस्ट, ठीक है। दोबारा ध्यान से सुन लीजिए, अगर अपर बाउंड चल रहे, ठीक है, ये है, मान लीजिए ये है, ठीक है, इसके लिए, इस पॉइंट के लिए ये भी क्या है, अपर बाउंड है, ये भी अपर बाउंड है, ये भी अपर बाउंड है, क्योंकि ये सबसे छोटा है, ये इससे भी बड़ा है, इससे बड़ा ये है, इससे बड़ा ये है, तो इससे इसको पॉइंट ए बोल लो, बी बोल लो, सी बोल लो, डी बोल लो, तो इसके लिए बी सी डी तीनों क्या है, अपर बाउंड्स हैं, बट हमको निकालना है लीस्ट अपर बाउंड। कहने का मतलब लीस्ट अपर बाउंड क्या है, बी, तो सुप्रीमम क्या होगा, बी। सिमिलरली अगर हम बात करें इसके लिए, तो इस पॉइंट के लिए हम, हमारे लिए जो लोअर बाउंड है ये भी है सी, ये भी है बी और ये भी है ए, बट हमको निकालना है ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड, कहने का मतलब सबसे छोटा लोअर बाउंड, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, दिस. आया समझ में? So friends, I think video काफ़ी बड़ी हो चुकी है, क्योंकि आज हमने क्वेश्चंस के साथ साथ में थ्योरी की भी काफ़ी प्रैक्टिस की है, कई सारे थ्योरी के नए नए टर्म्स आज हमने सीखे हैं। तो I think video काफ़ी बड़ी हो चुकी है और बड़ी वीडियो को अपलोड करने में काफ़ी दिक्कत हो जाती है, ठीक है। तो यहीं पर वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने उन सभी फ्रेंड्स के साथ हमारी इस वीडियो को शेयर कीजिए जो कि IIT JAM 2022 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो ठीक है, तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। जो बचे हुए नेक्स्ट दो क्वेश्चन थे उसको हम अगले वीडियो में सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो, तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपनी पढ़ाई करते रहिए, अपना ख्याल रखिए। Thank you very much.